पियाजियो इंडिया हेग, स्टिफेन ओपिले ने घोशना की है कि कमपनी भारत में एक प्रीमियम पफॉर्मेंस स्कूटर वेस्पा जीटीएस 300 लाँच करने जा रही है। कमपनी का कहना है कि मौडल वर्तमान साज सज्जा के दौर से गुजर रहा है और 2016 हंद तक लाँच हो सकता है। भारत जीटीएस जीटीएस 300 की कीमत 4 लाख रुप्य के आसपास होने की उम्मीद है। भारत में वेस्पा जीटीएस 300 की कीमत होगी 4 लाख रुप्य बड़े ब्रांड नाम होने के बावजूद वेस्पा स्कूटर वर्तमान में भारत में अच्छा प्रदर्शन नहीं कर रहे हैं। हाला कि कमपनी अब बजार में एक आक्रामक रूप लेने जा रही है। पिछले साल कमपनी ने देश में वेस्पा VXL 150 और SXL 150 स्कूटर को लाउंच किया है। वेस्पा के अन्य एक दो पांच सीसी उत्पादों पहले से बिकली के लिए मौजूद है। इस लाउंच के साथ, वेस्पा देश में सबसे ज़्यादा डिस्प्लेस्मेंट आटोमेटिक स्कूटर का निर्माता बन जाएगा। भारत में वेस्पा GTS 300 की कीमत होगी 4 लाक रुप्ये। पियाजियो 2016 आटो एक्सपो में इंडिया बाउंड अप्रलिया SR 150 का भी अनावरन कर चुकी है। कमपणी ने घोशना की की 12 साल अगस्त में इसको लाउंच करेगी। SR 150 पहला अप्रलिया प्रोडक्ट होगा जो भारत में तयार किया जाएगा। इसके चलते इसकी कीमत भी कम होने की उम्मीद है। Vespa GTS 300 को 2014 आटो एक्सपो और 2015 इंडिया बाइक वीक में शोकिस किया जा चुका है। ये स्कूटर की पूरी बॉडी स्टील की है। दावा किया गया है कि यह हाई स्पीड स्थिर्ता देती है। स्कूटर की टॉप स्पीड 128 किलोमीटर प्रती गहंटा है। दोनों वील दो 2.0 mm डिस्क ब्रेक और ABS एंटी लॉक ब्रेकिंग सिस्टम के साथ हैं। भारत में Vespa GTS 300 की कीमत होगी 4 लाक रुप्ये। पावर की बात करें तो Vespa GTS 300 में 278cc, सिंगल सिलेंड इंजन दिया गया है जो 21.2 PS की ताकत रखता है। इस बात की काफी उम्मीद है कि भारत में स्कूटर CVU Complete Built Unit के माध्यम से लॉंच किया जाएगा। 4 लाक रुप्ये की कीमत में भारतिय बाजार में ये सबसे महंगा स्कूटर होगा। इससे पहले कुछ रिपोटों का दावा किया गया था कि इतालवी कमपनी अपना flagship Vespa 946 भारत में लॉंच करने वाली है, इसकी कीमत 9 लाक रुप्ये तक होगी। वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और सब्सक्राइब जरूर करें।